pension धारकों के लिए हाल ही में एक बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। अगर आप भी एक pension धारक हैं तो आप भी अपनी pension का इंतज़ार कर रहे होंगे कि आपकी pension kab aayegi. तो आपको बताना चाहेंगे कि सरकार द्वारा अगस्त महीने की pension और दोस्तों सितंबर महीने की pension एक साथ ट्रांसफ़र करने जा रही है। हालाँकि सितंबर महीने की pension कुछ व्यक्तियों को मिल भी चुकी है, लेकिन जिनको नहीं मिली है उनको सरकार की तरफ से दोस्तों यह pension जल्द ही मिलने वाली है। यह pension किस तारीख को मिलने वाली है उसके बारे में भी बताएंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि आने वाली pension किन लाभार्थियों को मिलने वाली है, क्योंकि काफ़ी ऐसे pension धारक हैं जो आने वाली pension से दोस्तों वंचित रह जाएंगे। तो दोस्तों अगर आप भी एक pension धारक हैं, चाहे आपकी pension बुजुर्ग हो यानी कि आपकी जो pension है वह ओल्ड हो, या फिर आप विधवा महिला हो, या फिर दिव्यांग पुरुष हो, दिव्यांग व्यक्ति हो, तो यहाँ पर सभी pension धारकों की pension को सरकार ट्रांसफ़र करने जा रही है। ध्यान रहे, यह pension केवल और केवल उन्हीं pension धारकों को दी जाएगी दोस्तों जो अपनी pension से अपनी pension से आधार प्रमाणीकरण करा चुके हैं। अगर आपने आधार प्रमाणीकरण नहीं कराया है तो दोस्तों आपकी आने वाली pension आपको नहीं मिलेगी। चाहे आपका जो भी राज्य है, यह कार्य कराना सभी pension धारकों के लिए अनिवार्य है। दोस्तों यहाँ पर आपकी चाहे जो भी pension हो, किसी भी राज्य की pension हो, तो दोस्तों आपको यह कार्य कराना अनिवार्य होगा। यहाँ पर जिन pension धारकों की pension आने वाली है वह दोस्तों उत्तर प्रदेश है, हरियाणा है, दिल्ली है, एक साथ ही लाभार्थियों को pension मिलने जा रही है। दोस्तों हम फिलहाल उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं।
नमस्कार एकीकृत pension पोर्टल समाज कल्याण।
तो दोस्तों यहाँ पर आपकी जो pension है वह किस तारीख से आने वाली है, चलिए उसके बारे में आपको बताते हैं, क्योंकि सभी जो pension धारक है वह अपनी pension का इंतजार कर रहे हैं, चाहे वह वृद्धावस्था pension धारक हो या फिर निराश्रित महिला हो, दिव्यांग पुरुष हो, महिलाएं हों, सभी को सरकार यह pension दोस्तों 20 सितंबर दोस्तों 20 सितंबर से pension ट्रांसफ़र करने जा रही है। लेकिन ध्यान रहे कि यहाँ पर केवल और केवल उन्हीं लाभार्थियों को pension दी जाएगी जिनका आधार प्रमाणीकरण हो चुका है, यानी कि जिन व्यक्तियों का आधार कार्ड लिंक हो चुका है उनको ही यह pension सरकार की तरफ से दी जाएगी। अन्यथा दोस्तों सभी pension धारक वंचित रह जाएंगे जिन्होंने अब तक आधार प्रमाणीकरण नहीं कराया है, चाहे आपका कोई सा भी राज्य हो। दोस्तों यहाँ पर अगर बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में जो सरकार की तरफ से pension दी जाती है वह तीन हज़ार रुपये pension दी जाती है। वहीं दोस्तों दिल्ली की बात करें तो सरकार की तरफ से दिल्ली की pension जो ट्रांसफ़र की जाती है वह भी दोस्तों तीन हज़ार रुपये ही ट्रांसफ़र की जाती है। वहीं हरियाणा सरकार द्वारा जो भी pension दी जा रही है वह दोस्तों पच्चीस सौ रुपये है, जिसमें सरकार ने दोस्तों ढाई सौ रुपये की बढ़ोतरी कर दी है। तो यहाँ पर आपकी जो pension है वह बीस सितंबर से आने की पूरी पूरी संभावना जताई जा रही है। और दोस्तों आपको बता बताना चाहेंगे कि जिन pension धारकों की pension कट चुकी है और वह पात्र है तो वह दोबारा से अपनी pension में करेक्शन करा सकते हैं और करेक्शन कराने के बाद दोस्तों वह जिला कार्यालय में जाकर अधिकारियों से बात कर सकते हैं अगर वह पात्र हैं। अगर वह पात्र हैं तो दोस्तों उनकी pension हमेशा के लिए कट चुकी है। हमने आपको पहले बताया था कि pension की जांच की जा रही है और काफ़ी pension धारकों की pension काटी भी जा रही है। तो दोस्तों यहाँ पर यह खबर सुनकर काफ़ी pension धारक, काफ़ी क्या दोस्तों जो भी pension धारक इंतजार कर रहे हैं वह खुशी से झूम उठे हैं। आपको बताना चाहेंगे जिन pension धारकों को अगस्त महीने की pension नहीं मिली है, सपोज that जैसे दिल्ली है, दिल्ली में तीन हज़ार रुपये दिए जाते हैं, अगर उनको अगस्त महीने की pension नहीं मिली है तो दोस्तों सितंबर महीने के तीन हज़ार रुपये यानी कि दोनों pension एक साथ भी दी जा सकती है, यानी कि छः हज़ार रुपये भी pension धारक के बैंक खाते में आ सकते हैं। इसी प्रकार से जैसे कि हरियाणा है, हरियाणा की pension रुकी हुई है तो उनको डबल pension मिल सकती है, यानी कि पच्चीस सौ और पच्चीस सौ पाँच हज़ार रुपये उनको pension सरकार की तरफ से दी जा सकती है। जिन pension धारकों की pension नहीं रुकी है उनको दोस्तों सिंपली जैसे कि उत्तर प्रदेश है तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे, दिल्ली है अगर उनकी pension नहीं रुकी है तो तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे और हरियाणा है अगर उनकी pension नहीं रुकी है तो दोस्तों सरकार की तरफ से उनको पच्चीस सौ रुपये ही दिए जाएंगे। यानी कि जिन pension धारकों की pension रुकी हुई है उनको pension बढ़कर भी मिल सकती है। कोई भी आपका सवाल तो सवाल कर सकते हैं। और दोस्तों अगर और भी कोई सरकार की तरफ से या फिर मीडिया रिपोर्ट की तरफ से कोई भी हमें जानकारी मिलती है तो आपको तुरंत इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करा दी जाएगी। I hope आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। और दोस्तों आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।